So hey guys, welcome to another video, मेरा नाम है शुबम और आज की इस वीडियो में मैं आपको अन्बॉक्स करके दिखाऊंगा इस Vivo के V20 को, यहाँ पर बॉक्स के उपर में कुछ हाइलाइट्स है जो की है 44 मेगापिक्सल का आई आटो फोकस कैमरा, अल्टरा स्लीक मैटल ग्लासेस प्लस 64 मेगापिक्सल का नाइट कैमरा यहाँ पर दिया गया है यहाँ बात करेंगे इसकी वेरियंट की, तो 8GB प्लस 128GB वाला वेरियंट है कलर जो है वो संसेट मैलेडी है, प्राइस यहाँ पर बॉक्स पर है 27,990 रुपीज का तो चलिए फटाफट बॉक्स को उपेन करते हैं और देखते हैं कि बॉक्स के अंदर हमें क्या-क्या देखने को मिल जाता है तो यहाँ पर बॉक्स उपेन होने के बाद जो आपको देखने को मिलता है एक carry case और कुछ user manual और एक sim ejector tool यहाँ पर आपको main phone देखने को मिलता है जो कि plastic में wrap दिखता है यहाँ पर Vivo के तरफ से flash charger 2.0 भी दिया गया है जो कि आपके phone को फटा-फट चार्ज करने के लिए काफी होगा और एक USB to micro USB-C वाला cable भी देखने को मिलता है और सबसे बड़ी बात कि आपको इस Vivo के phone में एक 3.5 mm audio jack वाला एक earphone भी देखने को मिल जाता है तो यहाँ पर phone हमारा फटा-फट बूट हो गया है और हमने fingerprint sensor भी इसमें लगा लिया है तो बहुत ही जल्दी एक्सेस दे देता है यहाँ पर pre-loaded कुछ apps भी है जैसे कि आप यहाँ पर देख पाऊगे कि phone पे है Snapchat है Flipkart है इसे आप अपनी merge के साफ़े यूज कर सकते हो या फिर आप चाहते से uninstall भी कर सकते हो बात करते हैं अगर इसके Android version की तो यह Android 11 पर काम कर रहा है और यहाँ पर हमारे वेरियंट जो है वो है 8GB प्लस 128GB प्रोसेसर यहाँ पर 2.2 GHz का Snapdragon 730 वाला OctaCore प्रोसेसर दिया गया है वहीं अगर GPU की बात करेंगे तो Adreno 618 वाला इसमें GPU यहाँ पर देखने को मिल जाता है triple camera का यहाँ पर setup पीछे के side में आपको देखने को मिलता है जहाँ पर main camera जो है वो 64MP का है with aperture 1.9 और दूसरा camera जो है वो 8MP का है जो एक ultra wide camera है यहाँ पर तीसरा camera जो है वो 2MP का depth camera है और front camera जो है वो 44MP का है जो की aperture 2.0 के से आपने देखने को मिलता है यह एक wide angle lens है यहाँ पर micro shots जो आप देख रहे है वीजो स्क्रीन पर वो एक micro shots लिया गया है तो आप देख सकते हो कितना चाहे clarities में देखने को मिलता है यहाँ पर camera के अंदर में बहुत सारा mode है जिसे कि night mode हो गया पर more पर click करके आप यहाँ पर lens भी चूज कर सकते हो सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि आप front में और पीछे की side दोनों में आप 4K recording 60fps कर सकते हो यहाँ पर बात करते है physical dimension की आती है तो volume rocker यहाँ पर plus minus देख सकते हो ठीक उसके नीचे एक power button है नीचे की तरब speaker grid और एक type C वाला cable देखने को मिल जाता है यहाँ पर एक microphone है जो की primary microphone है और एक 3.5mm audio jack यहाँ पर इस side की बात करें तो यहाँ पर SIM ejector की मदद से आप यहाँ पर दो SIM card लगा पाऊ गया दो की जो की दोनों 4G SIM card हो गया उपर की तरब देखेंगे तो एक noise cancellation mic दिया गया है यहाँ आप इसके sound को भी थोड़ा सो सुन लेते हैं और देखते हैं कि sound की quality क्या है यहाँ डिस्प्ले अगर बात करें तो Super AMOLED आपको display भी देखने को मिलता है So I hope कि वीडियो आपको अच्छी लगे होगी वीडियो अच्छी लगे तो फिलीज इसे एक like कर लेना और किसी भी तरह को सुझाओ या जिकायद नीचे comment box खाले नीचे comment कर सकते हो आप तो चलिए ने मिलते एक नेका